तुंगनाथ में आपका स्वागत है वो जगह जहां पे महादेव ने पांडवों को अपनी भुजाओं के दर्शन दिये थे वो जगह जहां पे दुनिया का सबसे उचा महादेव का मंदिर है वो जगह जिसे मिनी स्विटसर लेंड आफ इंडिया कहा जाता है झाल झाल तुंगनाथ मंदिर उत्तराखंड के रुदरप्रयाद डिस्ट्रिक्ट में 12,106 फीट की हाइट पे स्थित इस दुनिया का सबसे उचा महादेव का मंदिर है तुंगनाथ इस देहरादून एरपोर्ट जो तुंगनाथ से 232 किलोमेटर की दूरिते हैं तुंगनाथ इस रिशिकेश रेलवे स्टेशन जो तुंगनाथ से 210 किलोमेटर की दूरिते हैं रिशिकेश या देहरादून से आपको बस या टैक्सी हायर करके रुदरप्रयाग के उखिमत तक बाइरोड जर्णी करनी होगी उखिमत से आप टैक्सी हायर करके चोपता तक पहुँच सकते हैं चोपता से तुंगनाथ साड़े 3 किलोमेटर का ट्रेक है लेकिन एक बात का ख्याल रहे उत्तराखंड में दो चोपता है एक चोपता विलेज और दुसरा चोपता हिल स्टेशन आपको चोपता हिल स्टेशन पहुँचना है जो की उखिमत के पास है तुंगनाथ तुरेक की शुरुवात चोपता से होती है झापको यादो फ्रिशचनाथचनाथ चोपता है मिनी स्विट्जर लैंड के नाम से प्रख्यात इस वैली में पहाडों के बीच शांदार हरे भरे घास के मैदान, घाटिया और घने जंगल हैं प्रैकिंग के साथ साथ नेचर लवर्स के लिए ये एक पर्फेक्ट डेस्टिनेशन है चोक्ता वाली प्रित्वी पर स्वर्ग का एक छोटा सा टुकड़ा है जहां पे उचे-उचे पेड़ खड़े हैं सूरज की रोशनी पत्तियों से होकर गुजर रही है जो लाइट और शाड़ो का एक माजिकल प्ले क्रियेट करती है अगर आप ट्रेक नहीं करना चाहते हैं तो चोप्ता से 1200 रुपए के रेंट पर आपको खचर की सुविधा मिल जाएगी तुंगनाथ की क्लाइम दिन्स लो रहेती है विकास इस नो आप रीचिंग देस्टिनेशन इस अब आप एंजॉंग वीवस उफ नेचर इसलफ जैसे ही सूरज धीरे धीरे पहाडों के पीछे उतरता है, आकाश गर्म रंगों के ब्यूटिफुल कैनवास में बदल गया डूपते सूरज की सुनहरी किर्णों ने लैंड्सकेप को रिच अंबर ग्लो से पेंट कर दिया जआ अंबर यह लोग्या है लोग। तुंगनाथ सिर्फ एक मंदिर नहीं है, यह एक आर्किटेक्चरल मास्टर पीस है यहां के पत्थर सदियों से गढ़ी गई कहानिया बताते हैं, प्रत्येक पत्थर उन लोगों की भक्ती का प्रमान देता है, जो हमसे पहले इन रास्तों पर चले है टेंपल के वांटेज पॉइंट से, वी वर गिफ्टेड विद दिवाइन व्यू, हिमालय पीक्स और वालीज के मैजस्टिक शेड्स के साथ हमारे सामने फैला हुआ था But even as we bid farewell to this beautiful place, we eagerly expect the next journey that awaits us, because life ke fabric may, every ending is just a preparation for a new beginning Thank you for joining us on this unforgettable expedition